विग्नाहर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा ये तो स्वादिष्ट ही होगी लेकिन दहन, तुम मुझसे एक बादा करो कि तुम अपने चंचल सभाव को अपने उपर हावी नहीं होने दोगी इस ब्रच से पीछे नहीं अटोगी नहीं, नहीं, मैंने दीदी को वचन दिया है, मैं नहीं खा सकती वाह, आती उत्तम, इतना स्वादिष्ट माच तो मैंने कभी खाया ही नहीं हो देना, मुझे भी देना एक मैंने एक खाही लिया तो दीदी को क्या पता चलेगा, वरत करने का स्वांग करती रहूंगी यह रुकमन कहां रह गई, उक तो आजाना चाहिए था, जो जाकर देखना चाहिए बहुत स्वादिष्ट है, एक से तो मन ही नहीं भरा, शेकर एक और खा लेती हूँ एक और देना भाया कहां रह गई यह रुकमन? यही हो दीदी, आपकी पीछे कहां रह गई थी तुम? यह देखो दीदी, कितने रस भरे फल लाई हूँ मैं हाँ, किन्तु इतना समय कहा लगा दिया तुमने शीगरता करो, भगवान के भोग का समय निकला जा रहा है शीगर आओ अच्छा हुआ, मैंने समय रहते ही ने आते देख लिया अन्यथा पकड़ी जाती, अब दीदी को पता नहीं चलेगा संभालो, रुकमन अराम से धन्यवाद, दीदी यह कैसी गंदाई तुमारे मुख से क्या खाया था तुमने? नहीं, कुछ भी तो नहीं खाया चत्य कभी नहीं चुपता एक तो तुमने पाप किया है और अब जूट बोलने का दूसरा पाप कर रही हो सच क्या है, रुकमन? सच सच यह है कि मैंने थोड़ी सी माच खाय थी क्या? मैं स्नान कर लेती हो, फिर पुजा कर लूँगी यह कोई खेल नहीं है जो सुधार लो व्रत भंग किया है तुमने वो भी मानचाहरी भोजन खाकर अफमान किया है तुमने भगवान का अपराध है यह कुछ खा लिना अपराध कैसे हो सकता है मैंने एक व्रत ही तो भंग किया है किसी की प्राण तो नहीं ले लिये अभी भी अपनी भूल की गंबिरता नहीं समझ रही हो तुम एका दशी के दिन मासाहरी भोजन खाकर असंख्य कीट खाने वाली छिपकली के समान कारे किया है तुमने तो संभव है तुम अपनी भूल इसी प्रकार समझ सकोगी जाओ, मैं तुम्हें श्राब देती हूँ कि तुम इसी शर्ट एक खाने वाली छिपकली बन जाओ रुक्पन, बहन हे भगवान यह क्या कर दिया मैंने अपनी बहन के साथ मातरानी मुझे कभी शमा नहीं करेंगी रुक्पन मातरानी, मातरानी मातरानी मैंने क्रोध में अपनी बहन को इतना वड़ा दंड दे दिया है मातरा यदि मैंने आपकी भग्ती सच्चे मन से की है तो आप रुक्पन को मात दिखाए मातरा तो इसकी प्रार्थना में भी उतनी ही शक्ती थी कहां जाओ, कहां छिपो, कहां स्वयम को सुरक्षत करो तारा अपनी बेहन के लिए प्रातना करती रहे और उसके परणाम स्वरूब, रुपमन, चिप्कली रूप में रिशी गौरक के पवित्र आश्रम पहुंच गए, जहां बस भोजन, भक्ति, हवन का वातवरंदा हां, यहां सुरक्षत रहूंगी मैं बिना जाने बूचे, रुपमन चिप्कली रूप में आश्रम तो पहुंच गए, किन्तु महां बाजन पूचन हो रहा था, और वो, इस पावन क्रिया कलाप का आग बन दे ओम नमस्षिवाज, हर हर महादेव ओम स्वाह, ओम स्वाह उची थी कहा था तारा दीदी ने, भजन पूजन भक्ती का सुखी अद्बुत है, पहले ही सीख जाती, तो इतनी बड़ी भोलना करती, और ना ही ये परिणांबु करती उसी आश्रम में एक और रुक्मन अपनी भून सुधा रही थी, चिप्तिली रूब में भी अच्छी सीख पा रही थी, वहीं दूसरी ओर उसी आश्रम का एक ज्ञानी शिष्य पांकार में पढ़कर अज्ञानता के अंधकार की ओर बढ़ता जा रहा था ओम नमा श्वाए आउन मौ अपना मोस्वाए उम नमा स्वाए.. उम नमा श्वाए उम नमा स्वाए.. चलो, रथो यहां से यह जल को जुथा मत करो यह शिवय इहं से शिव अभिशेक के जल को जूठा करने का डंड तुम है अवैसे मिलेगा रप्चा ये क्या कर रहे हो इसे पाठ सिखा रहा हूं गुरुजी शिव अभिशेक के जल को जूठा करने की भोल ना करे ये कैसी मूर्खता कर रहे हो तुम एक निरप्राद पश्व को दंड़ देना चाहेते हो, शिक्छित शिष्च होकर राक्षस की भान्ती बेहार कर रहे हो, इन तु गुरु देबोड जहाँ भूल स्विकार करना चाहिए वहाँ तुम कारण बताने का प्रियास कर रहे हो, ऐसे अयोग शिष्च का, हमारे आश्र में कोई अस्थान नहीं, निकल जाओ यहां से, मैं कहता हूँ निकल जाओ यहां से. ये गोमाता, छमा कीजी, मेरे आश्रम में आपका अफमान हुआ, शिष्यगर्ण, हमें इस आश्रम को पावन करना होगा, उसके लिए यग्यन और भंडारे की तैयारी करो. और कुछ शिष्यगर्ण, घंडारे के लिए खीर बनाएं, समझ गए? अब मान तो आपने मेरा किया है, गुरुजी, अब इस आश्रम को में ऐसा पावन करूंगा, आपको भी एक पुचित बाड मिलेगा. दोस्ट ने अपनी दुष्टिता नहीं छोड़ी, अपने गुरु से क्या कुछ भी नहीं सीखा था उसने? गुरु का धर्म है शिक्षा देना, किन्तु उसे स्वीकार करना शिश्य का करतव यह है. जो शिश्य धर्म पत पर चलते हैं, वो सब उचित ज्यान सीखते हैं, किन्तु जिनकी प्रवृत्ती और प्रकृती अधर्म की है, वो बुराई की और ही बढ़ते हैं. वो दोष्ट शिश्य आश्रम से निकाले जाने पर भी नहीं सुद्रा, और वो अब एक और बड़ी भूल करने वाला था. बुरुदेव, मेरी योग्यता पर प्रश्न चिन्न लगाया है ना आपने, तो अब देखिएगा मेरी योग्यता. शिश्य गण अपना अपना स्थान गरहन कुरूँ. जल की दारा, हवन कुन की और, इसे तो रोकना होगा, चलो चलो, हवन भंग नहीं हो सकता. ये मुर्ख यग्यो को जल से बचाने तो चले गए, खीर को मेरे लिए छोड़ गये हैं. बुरुदेव, अब इस खीर का स्वाद आप सभी कभी बूल नहीं पाएंगे. तो यहां है वो खीर, जो भोग में चड़ेगी. अब गिरेगा ये मृत विश्धर सर्प इस खीर में, और ऐसा पावन करेगा इस आश्रम को, कि जहां से आपने मुझे निश्काशित की आधाना गुरु दे हो, वहां से आप सभी निश्काशित होंगे. वो भी सदेव सदेव के लिए हैं. चिपकली रूप में, रुपमन ही इसकी साक्षी थी. अब ये भोग के लिए खीर तयार हो चुकी है. यदि ये विशैली खीर भोग में चड़ी तो अनर्थ हो जाएगा, मुझे ही कुछ करना होगा. प्रेश जी, एक मात्र छोटी सी शिप के लिए, सभी आश्रम वासियों की रक्षा कैसे करने वाली थी? जब कोई धर्म पर अडेग हो और पूल विश्वास के साथ आगे बढ़ता है, तो सब संभव हो जाता है. तब उसका छोटा कद्भी सबको बड़ा दिखाई देने लगता है. उसके विश्वास नहीं उसे शक्ती दी, जिससे चिपकली रूप में रुपमन कुछ ऐसा करने जारी थी, जो सर्व था अकल्पनिया था. इस घोर अनर्थ को कैसे रोकूं मैं? शिश्यों, खीर लाओ. हवन की अंतिम आहूती और भोग प्रसाद के लिए खीर की अवशक्ता होगी. ये विशैली खीर हवन की अंतिम आहूती में प्रयोग हुई, तो हवन ही भंग नहीं होगा. अपीतु प्रसाद के रूप में सभी आश्रम वासी के मित्यू का कारन बनेगी. मुझे अभी इसे रोकना होगा. अब मेरे हिरदे को शांती मिलेगी, आनंद आएगा मुझे. अब मंत्र नहीं, इन सभी की चितकारे गुझेंगी इस आश्रम में. क्या करो? कैसे रोको ही नहीं? लाओ शिश्चयों, पूर आहुती के लिए थोड़ी खील लाओ. अब एक शड़का भी विलम नहीं कर सकती मैं. एक ही उपाय है, इस खीर को ही अशुद कर इस अनिष्ट को रोकना होगा. ये कैसा अनर्थ हो गया? शमा करे, गुरुदेव. इस खीर में तो छिपकली गिर गई. ये खीर विशैली हो गई है. ये हमारे आश्रम माश्रियों के लिए ही नहीं. ये दोश पचुओं के लिए भी आनिका कारण बन सकती है. इसे ले जाओ ऐसे अस्थान पर धिरा दो. जहाएं किसी के लिए भानिका कारण न बन सके. जो आग्या, गुरुदेव. मेरी योधना विवल कर से हो गई. इस शिष्ट को तो मैंने आश्रम से निश्काशित किया था. ये यहां क्या कर रहा है? गुरुदेव, खीर के पात्र में इम्रित सर्प था. खीर के पात्र में इम्रित सर्प कैसे पहुचा? चिपकली का त्याग अजभुद्था जिसमें अपने प्राणों की आहूती देकर, हमारी और हमारी इस यग्ड की रक्षा की, और उस शिष्च की कुटिल योजना से हमें बचाया है. रक्षाओ, तुम्हें अब इस दुष्टता का और तर नहीं मिलेगा. मैं तुम्हें श्राब देता हूँ, तुम्हारा जीवन प्रस्ट मैं होगा. यदि तुम्हें इस आत्रमिया किसी और आत्रम में प्रवेश्च करने का ताहथ किया, तो वहीं प्रस्ट भूचाओ. तुम्हें कहीं आश्रे नहीं मिलेगा. उस शिपकली को उसका पन मिलना चाहिए, जिसने हमें उस दुष्ट की विसाईली योजना से बचाया है. उड़ आहुती की अंतिम आहुती, उस शिपकली के कल्याराथ अर्पित करता हूँ, जिससे उसे इस यग काफल प्राप्थ हो. ओपंश्वाहाँ ए प्रभू, मेरी बस इतनी ही प्राप्थना है, उस शिपकली को उस योनी से मुक्टी प्राप्थ हो, और उसे अगले जनम में मनुष्य योनी पाने का सौभाग्य प्राप्थ हो, जिससे उस सुकर्म के पुन्य अर्जित कर सकें, और पूर में किये पापों को मिटा सकें. सुकर्म करने पर उसका सुफल तो प्राप्त होता ही है अन्य सभी लोग भी अच्छे कर्म करने वाले की कुशलता की कामना करते हुए प्रभू की प्रार्थना करते हैं माता की जगराते में दोनों बहनों तारा और रुकमन की कथा का क्या महत्व है तारारानी की कथा माता के जगराते में कही जाने वाली सबसे प्रचलित कथा है क्योंकि इससे हमें ग्यात होता है कि कैसे माता की भक्ती के सुप्रभाव से पिछले जन्मों के दुशकर्मों के पाप भी धुल जाते हैं और माता की भक्ती से इस जन्म में भी महान उपलब्धियां प्राप्त होती हैं और मुक्ती के द्वार खुल जाते हैं। तो क्या रुपमन के सुकर्ण का फल्म से मिला और तारारानी का क्या हुआ गड़ेश जी। समय बीटता गया। माता की असीम अनुकंपा के कारण एक और जहां तारारानी का पुनरजन्म एक सम्रिध राजपरिवार में हुआ वही दूसरी और छिपकली रूप में किये गए अपने महान त्याग के कारण रुपमन का पुनरजन्म मनुष्य योनी में हुआ जहां समय रुपमन से एक और दिन परिक्षा लेने की राह देख रहा था। व्यक्ति के लिए भेद भाव त्यागने से बड़ा कोई धर्म नहीं और दूसरों की भलाई से बड़ा कोई कर्म नहीं है।